अगर आप EPFO के मेंबर हैं, चाहे PF अकाउंट होल्डर हो या फिर EPFO के पेंशनर्स हो, किसी भी तरीके से EPFO के अगर आप सदस्य हैं, मेंबर हैं, तो EPFO ने अपने मेंबर्स के लिए जो है चार पांच alert जो है जारी किए हैं, जिनके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए। अदरवाइज आपकी एक छोटी सी गलती की वजह से आपका काफी बड़ा नुकसान हो सकता है। तो आज की इस वीडियो में इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि EPFO ने अपने मेंबर्स के लिए क्या alert जारी किए हैं, और मैं भी आपको समय-समय पर अवेयर करता आया हूं वीडियो के माध्यम से कि आपको कुछ बातों का ध्यान देना चाहिए, जिससे कि आज के टाइम में काफ़ी ज़्यादा ऑनलाइन फ्रॉड हो रहे हैं। काफ़ी सारे तरीके जो फ्रॉड करने वाले लोग हैं, जो धोखाधड़ी करने वाले लोग हैं, उन्होंने निकाल लिए हैं। तो उनसे अगर आप बचोगे तो आपका खुद का ही फायदा होगा। अदरवाइज अगर छोटी सी एक गलती भी आपने कर दी तो आपका काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है। तो चलिए बिना किसी देर के मैं आपको दिखा देता हूं EPFO ने क्या जानकारी शेयर करी है EPFO के जितने भी मेंबर्स हैं उन सभी के लिए। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले हर बार की तरह नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं technology up. आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर मैं आ गया हूं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर, और यहां पर मैं EPFO की जो official website है E P F India dot G O V dot I N, इसको मैं ओपन कर लेता हूं। जैसे EPFO की वेबसाइट ओपन करेंगे तो यहां पर आपको जो है सारे alert जो है देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले यहां पर EPFO कहता है कि आपको जो है धोखाधड़ी से जो फ्रॉड है उनसे आपको बचना है। कैसे? कभी भी आपको अपनी, यहां पर देखिए बताया है कि आपको कभी भी आपका जो uan number है जो कि 12 डिजिट का रहता है, वो आपका जो पासवर्ड है, आपका जो पैन कार्ड नंबर है, आपका जो aadhar card नंबर है, आपकी जो बैंक अकाउंट की डिटेल है, आपका जो ओटीपी है, और किसी भी तरीके की दूसरी जो पर्सनल फाइनेंशियल डिटेल है, किसी के साथ भी शेयर मत कीजिए। तो सबसे पहले बात आपको ये ध्यान देनी है कि कभी भी आपको अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन जो कि मैंने आपको बताई है किसी के साथ भी शेयर ना करें। दूसरा, अगर आपके पास कोई कॉल आता है, अगर आपके पास कोई मेल आता है, कोई फेक कॉल आती है, बोलता है कि भाई मैं EPFO का अधिकारी बोल रहा हूं, या फिर जो है किसी भी तरीके से आपको कोई कहता है कि मैं आपका PF का काम कर दूंगा, या फिर जो है बोलता है कि मैं आपको ज़्यादा EPFO से पेंशन दिला दूंगा, किसी भी तरीके से कोई भी फेक कॉल आती है तो उसकी जो है रिपोर्ट करनी है आपको लोकल पुलिस या फिर साइबर क्राइम, क्राइम ब्रांच में। तो जो फेक कॉल आती है, फेक मैसेज आते हैं, उनसे आप बच के रहिए और रिपोर्ट आप कर सकते हो लोकल पुलिस में और साइबर क्राइम ब्रांच में। दूसरी बात आपको ये ध्यान देनी है, क्योंकि आजकल जो है काफ़ी सारे स्पैम मेल आते हैं, काफ़ी सारे स्पैम जो है मैसेज भी आने लग गए, काफ़ी सारे जो है स्पैम जो है कॉल आती हैं, काफ़ी सारा जो है लोग फ्रॉड करने वालों लोगों ने तरीके निकाल लिए हैं। तो जो जो फेक फेक कॉल हैं, फे-, जो स्पैम मेल्स आती हैं, जो एसएमएस आते हैं, उनसे आप बच के रहिए। तीसरा, EPFO ने बताया है कि EPFO का जो स्टाफ है, EPFO के जो अधिकारी हैं, कभी भी किसी से जो है फोन पर, मैसेज पर या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से या फिर सोशल मीडिया के माध्यम से जो है उससे उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन जो है नहीं पूछते। तो अगर आपको कोई बोलता है कि मैं EPFO का अधिकारी बोल रहा हूं, है ना, आपका PF का क्लेम अंडर प्रोसेस है, तो आप अपनी ये डिटेल बता दीजिए, मैं आपका जल्दी क्लेम सेटल करवा दूंगा। या फिर कोई बोलता है कि मैं EPFO का अधिकारी बोल रहा हूं, है ना, तो मैं आपको पेंशन मिलती है अभी EPS 95 pension scheme के तहत, तो कम पेंशन मिलती है, मैं आपको ज़्यादा पेंशन दिलवा दूंगा, या फिर आपका पेंशन का पैसा जो आपको हर महीने पेंशन के रूप में मिलता है उसको मैं एक साथ ही आपका सेटल करवा दूंगा। तो इस तरह की कोई आपको बोलता है कि मैं EPFO का स्टाफ बोल रहा हूं, तो उनको जो है अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन बिल्कुल भी शेयर ना करें, क्योंकि EPFO इस तरह से किसी भी मेंबर्स को जो है कॉल नहीं करता और किसी से भी उसकी जो है पर्सनल इंफॉर्मेशन नहीं मांगता। तीसरी बात आपको ये ध्यान देनी है। इसके साथ साथ EPFO की जो ऑफिशियल जो वेबसाइट है वो है E P F India dot G O V dot I N. ये EPFO की ऑफिशियल जो है आधिकारिक जो है वेबसाइट है। तो अगर कोई दूसरी वेबसाइट का लिंक आपके सामने आता है, कोई बोलता है कि EPFO की ये वेबसाइट है, यहाँ पर देखिए ये जो है EPFO ने अपडेट किया है, तो ये समझ जाना कि ये जो है फेक मैसेज है, गलत जानकारी आपके साथ शेयर कर रहा है। इसके साथ साथ देखिए, अगर आप एक PF अकाउंट होल्डर हैं तो अगर ई नॉमिनी नॉमिनेशन अगर आपने फाइल नहीं किया है तो ई नॉमिनेशन फाइल करने की लास्ट डेट कोई भी नहीं है। कभी भी आप जो है अपने PF अकाउंट के साथ जो है ई नॉमिनेशन फाइल कर सकते हो। अगर कोई आपको बोलता है कि भाई लास्ट डेट 31 मार्च है, एक तीस अप्रैल है, इकतीस अप्रैल है, एक जून है, इस तरह से कोई बोलता है कि भाई ये लिंक है, फटाफट से इस पर मैं इस पर क्लिक करके आप जो है अपना ई नॉमिनेशन फाइल कर लीजिए अपने PF अकाउंट के साथ, तो उस लिंक पर भूलकर भी क्लिक ना करें। ई नॉमिनेशन फाइल करने की जो है किसी भी तरीके की कोई भी लास्ट डेट नहीं है। यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा there is a no last date for updating e nomination. तो ई नॉमिनेशन आप अपने PF अकाउंट के साथ कभी भी कर सकते हो, कोई भी लास्ट डेट नहीं है। कोई मैसेज आता है, कोई आपको मेल करता है, तो सोच लेना कि वो जो है स्पैम फेक मेल है, फेक एसएमएस है। व्हाट्सएप पर भी मैसेज आता है तो समझ जाना कि भाई ये आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। तो उस लिंक पर कभी भी क्लिक ना करें। EPFO की वेबसाइट पर आकर आप जो है जरूर एक बार चेक कर लें। चलिए, इसके साथ साथ आपको किन बातों का ध्यान और देना है, तो यहां पर देखिए EPFO ने बताया है कि EPFO की जो सर्विस अवेलेबल है वेबसाइट के अलावा वो ओनली उमंग ऐप पर अवेलेबल है। उमंग ऐप के अलावा EPFO की सर्विस कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है। तो उमंग ऐप जो है एक ऐसी ऐप है जहां पर आपको EPFO की जो है सर्विस मिल जाएगी। तो यहां पर भी EPFO ने ये बताया है और EPFO ने यह भी बताया कि EPF IGMS service is available in Umang platform, यानी कि अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है, कुछ दिक्कत आ रही है, तो आप ग्रीवेंस रजिस्टर्ड कर सकते हो उमंग ऐप के माध्यम से। हालांकि EPFO ने जो है इसके लिए एक सेपरेट जो है पोर्टल बना भी रखा है, और उमंग ऐप के माध्यम से भी आप जो है ग्रीवेंस रजिस्टर्ड कर सकते हो। इसके साथ साथ यहाँ पर मैं आपको और भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए काफी सारे अलर्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। EPFO का ये जो टोल फ्री नंबर है ये जो है सुबह सात बजे से लेकर रात को नौ बजे तक सभी दिन जो है ऑपरेशन में है, ऑपरेशन में है। आप कभी भी सुबह के सात बजे से लेकर नौ बजे तक ये जो टोल फ्री नंबर है इस पर कॉल कर सकते हो। अब आप कहोगे कि भाई ये तो लगातार बिजी जाता है, तो देखिए EPFO के छह करोड़ से भी ज़्यादा मेंबर्स हैं तो बिजी तो जाएगा ही, बट तीन चार बार आप ट्राई करोगे तो आपकी कॉल लग जाएगी। तो यहाँ पर ये टोल फ्री नंबर दे रखा है, ये आप नोट कर लीजिए। EPFO की वेबसाइट ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको ये फ्लैश होता हुआ देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हो EPFO ने साफ साफ बताया कि there is a no app other than Umang for EPFO related service. तो उमंग ऐप, उमंग ऐप के अलावा जो है कोई भी ऐसी ऐप नहीं है जहां पर EPFO की सर्विस अवेलेबल है। तो ये भी बात आपको जरूर ध्यान देना है। इसके साथ साथ यहां पर बताया है कि जो फेक वेबसाइट है जो कि गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती हैं उनसे बचकर ये EPFO की जो ऑफिशियल जो वेबसाइट है वो है W W W dot E P F India dot G O V dot I N. ये ओनली EPFO की आधिकारिक official website है। तो ये सारी चीजों का आपको ध्यान देना है। और यहाँ पर EPFO की जब वेबसाइट ओपन करेंगे तो यहाँ पर सारे लिंक आपको देखने को मिल जाएंगे, हेल्प का, एफएक्यू का और ग्रीवेंस का। यहाँ पर देखिए क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ग्रीवेंस का पोर्टल जो है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो, तो यहाँ पर देख सकते हो EPFO का जो ग्रीवेंस का पोर्टल है वो ओपन हो गया है। और यहाँ पर रजिस्टर्ड ग्रीवेंस पर क्लिक करके आप जो ग्रीवेंस आप जो रजिस्टर्ड कर सकते हो। इसके अलावा डिजी लॉकर हो गया, उमंग का भी यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इनके ऑफिशियल जो अकाउंट है उनके लिंक भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। और अगर आपको बैलेंस पता करना है मिस कॉल मार के, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर नंबर दे रखा है मिस कॉल का, और यहाँ पर एसएमएस के माध्यम से भी आप जो है पता कर सकते हो। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो ये पेज ओपन हो जाएगा। तो EPFO की वेबसाइट जो है वो है E P F India dot G O V dot I N. यहाँ पर जब विजिट करेंगे तो आपको EPFO से संबंधित PF हो गया, ईपीएस पेंशन से संबंधित सारी जानकारी मिल जाएगी। ठीक है, तो बस ये जानकारी आप सभी के साथ शेयर करनी थी। फ्रॉड जो करने वाले लोग हैं उनसे बचकर रहिए, आप जागरूक बनिए, अदरवाइज आपकी एक छोटी सी गलती की वजह से आप जो है अपना खुद का बड़ा नुकसान कर लेंगे, क्योंकि आपने ही अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन किसी के साथ शेयर करी है। आप आजकल न्यूज़ में पढ़ते होंगे, पेपर में पढ़ते होंगे, मैसेज भी आपके पास आते होंगे कि भाई उसके साथ इतना फ्रॉड हो गया, उसने ओटीपी शेयर कर दिया, उसने अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन शेयर कर दी। तो कभी भी अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन शेयर ना करें। और यहाँ पर एक बात मैं और बताना चाहूँगा कि अगर कोई मेरा नाम लेता है, कोई बोलता है technology of यूट्यूब चैनल से मैं प्रदीप का भाई बोल रहा हूँ, या फिर जो है उनका टीम का मेंबर बोल रहा हूँ, या फिर मैं पर, पर technology up यूट्यूब चैनल से प्रदीप बोल रहा हूँ, या फिर कोई मेरा नाम लेके आपको कोई इंस्टाग्राम पर मैसेज करता है, कोई टेलीग्राम पर मैसेज करता है, या फिर ट्विटर पर मैसेज करता है, तो उसका जवाब आप बिल्कुल भी ना दें। वो जो है फ्रॉड करने वाला बंदा है, आपके साथ जो है आपसे पैसे ऐंठने के चक्कर में ये सारे काम कर रहा है। मेरी जो ऑफिशियल जो ट्विटर आईडी, इंस्टाग्राम जो आईडी है वो है आई प्रदीप शर्मा, जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रही है। और टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां पर जाकर आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो बस आप सभी PF मेंबर्स के साथ, EPFO मेंबर्स के साथ यही एक जानकारी आप शेयर करनी थी। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। बाकी आप जो अपनी राय, अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते जल्द एक और नई जानकारी के साथ, इजाजत दीजिए। मिलते जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर।